हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूँ super fast classes YouTube channel पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे क्लास टेंथ वालों के लिए मैथ यानी गणित से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभी जो आपका फरवरी में एग्जाम होने वाला है, देखना कहीं ना कहीं उसमें ये जो क्वेश्चन मैं बताऊंगा ना, सेम टू सेम डिटो फंस जाएंगे। तो चलो आपका ज्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूं। बाकी कहूंगा चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देख सकते हो, काफी मस्त क्वेश्चन है, पहला ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। आप यहाँ देख सकते हो कि एक आ, यदि कोई रेखा एक त्रिभुज एबीसी की भुजाओं एबी और एसी को क्रमशः डी और ई पर प्रति, प्रतिच्छेद करे तथा भुजा बीसी के समानांतर हो तो सिद्ध कीजिए कि, ठीक है, सिद्ध कीजिए एडी अपन में एबी जो है वो बराबर है एई अपन में एसी के। काफी मस्त क्वेश्चन है, निश्चित है आप लोग के board exam में आएगा ही आएगा। चलो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। देखो यहाँ पे हमें क्या बोला है कि एक त्रिभुज है, तो हमें त्रिभुज बनाना पड़ेगा भाई। त्रिभुज है, त्रिभुज कौन सा, ए बी सी हमें दे भी रखा है, ए बी सी त्रिभुज। यदि कोई रेखा त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं ए बी और ए सी को, यदि कोई रेखा त्रिभुज की जो भुजाएं हैं ए बी और ए सी को क्या कर रही है, प्रतिच्छेद कर रही है बिंदु डी और ई पर, तो और जो बी सी के समानांतर है, तो बी सी ये है, तो इसके समानांतर एक रेखा खींचते हैं। ये ये जो रेखा है ना, मान लेते हैं कि ये हम लोग की बी सी के समानांतर है, मान लेते हैं क्या ये तो दिया ही है, और ए बी और ए सी को बिंदु डी, ये बिंदु डी और ये ई पर क्या कर रही है, प्रतिच्छेद कर रही है, यानी काट रही है। ठीक है, तो सिद्ध करना है कि ए डी और ए बी का जो अनुपात है, यानी जो ये ए डी और ए बी का अनुपात है ए ई और ए सी के अनुपात के बराबर है। चलो प्रूव करते हैं इस सवाल को। सबसे पहले देखो हल करते समय जो हमें दिया है उसको लिख लेते हैं। ठीक है, हल में हम लोग सबसे पहले जो दिया होता है चीजें उसको लिखते हैं। तो हमें दिया क्या है, यहाँ पे लिख लेते हैं, दिया है। हमें दिया क्या है कि जो डीई जो रेखा है वो समानांतर है भुजा बीसी के, जो ये डीई है समानांतर है बीसी के। यहाँ आप बीसी समानांतर डीई लिख सकते हैं, क्योंकि दो रेखाएं जब समानांतर होती हैं, ठीक है, तो एक दूसरे के ही समानांतर होती हैं। ठीक, तो यहाँ पे आप डीई समानांतर लिखो या बीसी समानांतर लिखो, बात एक ही हुआ, पहले आप किसी को भी लिख सकते हो। अब देखो जो सिद्ध करना है उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हमें सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, हमें क्या सिद्ध करना है भाई, हमें सिद्ध करना है कि जो एडी और एबी का अनुपात है, जो एडी और एबी का अनुपात है वो बराबर है एई और एसी के अनुपात के, एई और एसी के अनुपात के, यही है ना, मैं एक बार देख लेता हूं। एडी बटे में एबी, सॉरी एडी अपन में ए बी, ठीक है, उधर है ए ई अपान में ए सी, ठीक है, यही प्रूव करना है। चलो करते हैं। देखो इस सवाल को प्रूव करने के लिए एक प्रमेय की जरूरत पड़ेगी, इसीलिए ये क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि जो प्रमेय है ना, प्रमेय से काफी सारे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में। प्रमेय क्या, कौन सी प्रमेय? तो अगर आपका ध्यान में होगा त्रिभुज आप अच्छे से चैप्टर पढ़े होगे तो अभी आपको क्वेश्चन पढ़ते ही समय एक प्रमेय याद आई होगी। प्रमेय क्या कि जैसे यदि कोई त्रिभुज होता है उसकी एक भुजा के समानांतर कोई रेखा खींची जाती है और अन्य दो उस त्रिभुज की भुजाओं को प्रतिच्छेद करती है, तो उन दो भुजाओं का जो अनुपात होता है आपस में बराबर होता है। जैसे ये हम लोग की एक त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है, इसकी भुजा बी सी के समानांतर एक रेखा खींची गई है, ठीक है, जो अन्य दो भुजाओं, ठीक है, अन्य दो भुजाओं ए बी और डी को, सॉरी ए बी और ए सी को डी और ई पे प्रतिच्छेद कर रही है। तो जो ये वाली दूरी और ये वाली दूरी का अनुपात होगा इस वाली दूरी और इस वाली दूरी के अनुपात के बराबर होगा, या इसका उल्टा भी इस ये वाली दूरी और ये वाली दूरी, ये वाली दूरी मतलब इस बी डी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये वाली दूरी और ये वाली दूरी का अनुपात होगा इस वाली दूरी और इस वाली दूरी के अनुपात के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग प्रमेय से ले लेंगे क्या कि जो ए डी और बी डी का जो अनुपात होगा, ए डी और जो बी डी का जो अनुपात होगा वो बराबर होगा ए ई और सी ई के, ए ई और सी ई के, और ये किससे, ये हम लोग का प्रमेय से, ऐसा हमने बोला प्रमेय से। या इसका उल्टा तो सत्य, इसका उल्टा तो भी सत्य है भाई, हमने ए डी और बी डी लिया, हमने क्या लिया ए डी और बी डी, या हम लोग इसका उल्टा तो भी लिख सकते हैं बी डी और बटे में डी ए, तो या, या इसको उल्टा भी हम लोग कर सकते हैं, तो हम इसका उल्टा ले लेते हैं, तो ए डी को हम लोग नीचे कर लेते हैं, तो ये बी डी और ए डी, तो इधर भी हमें उल्टा करना पड़ेगा, उधर भी उल्टा करना पड़ेगा, तो हम लोग का ये सी ई अपन में ए ई हो जाएगा। क्लियर, समझ गए ना? मतलब अगर हम लोग ये और ये अनुपात ले रहे हैं तो इधर ये और ये ऊपर से ही अनुपात लेंगे, अगर इधर हम लोग नीचे से ले रहे हैं मतलब ये और ये ले रहे हैं तो इधर से भी ये और ये लेंगे। समझ में आ गया? तो यहाँ पे दो चीजें हैं। अब आगे क्या करेंगे, ध्यान देना। अब आप लोग के मन में ये भी एक क्वेश्चन होगा, ये भी क्वेश्चन होगा कि आगे प्रूव करने में हम इन दोनों में से किसका यूज करेंगे, क्योंकि दोनों तो एक ही चीज है, कहीं ना कहीं ये दोनों एक ही चीज है। इसको हम लोग प्रूव करने में इन दोनों में से कौन यूज करेंगे, किसको हम लेकर आगे बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ देखो कि क्या प्रूव करना है, हमें ए डी अपान में ए बी प्रूव करना है, यानी ए डी अपान में ए बी, ए बी यानी हमें ऊपर से प्रूव करते हैं ना, ऊपर की तरफ की दूरी लेकर प्रूव करना है। तो यहाँ प्रूव करते समय जो यहाँ प्रमेय में लेंगे वो चीजें नीचे से लेंगे, बिल्कुल विपरीत लेंगे। क्लियर? तो अब ये वाली यूज करेंगे कि ये वाली, अब आप बता सकते हो कि भाई तब ये बी डी और ए डी, बी डी और ये ए डी, यानी ये वाली दूरी नीचे से है तो इसको लेंगे, ना कि इसको चूज करेंगे। अगर इसका उल्टा प्रूफ करना होता ना तो हम लोग ये वाला ले सकते थे, तो इसलिए इसको ही लेंगे। ठीक, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट ये वाला न लिखकर ये वाली चीज आप यहाँ ये भी लिख सकते हो, ये वाली भी यहाँ लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये दोनों मैंने आपको यहाँ पे समझाने के लिए लिया कि क्या लेंगे, क्योंकि ये मन में अगर आप ज़्यादा इसके डिटेल में जाते हो तो क्वेश्चन आ सकता था। ठीक है, तो चलो अब आगे इसके करते हैं हम लोग। अब आगे कैसे करेंगे, यहाँ पे ध्यान देना, ये सब मैं खांच भी ले रहा हूँ, चलो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देखो हमें ए बी लाना है कहीं ना कहीं और ए सी, देख रहे हो, ए बी और ए सी प्रूव कर कर लाना है भाई, यानी पूरी दूरी ये लाना है। तो पूरी दूरी लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग की हमेशा आधी आधी ही दूरी दे रखी है, तो आधी आधी दूरी को हम जोड़कर पूरा हम लोग ला सकते हैं। तो इसका मतलब कि अगर मैं यहाँ पे कुछ लॉजिक लगाता हूँ, और लॉजिक क्या होगा, वो दोनों तरफ एक जोड़ने का, दोनों तरफ एक जोड़ता हूँ तो ऐसा संभव हो सकता है। तो चलो दोनों तरफ एक जोड़ता हूँ, तो यहाँ मैं बी डी अपान में जो ये ए डी है इसमें मैंने एक जोड़ दिया, और इधर बराबर ये जो सी ई है और अपान में ये जो ए ई है इसमें मैंने एक जोड़ दिया। क्लियर? यहाँ तक तो चीजें आपको क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। आगे चलते हैं भाई, या यहाँ या या लिखते जाना आप, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो B D plus A D अपन में ए डी हो जाएगा, ये हो जाएगा हम लोग का B D plus A D अपन में ए डी। क्लियर? और बराबर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो सी ई प्लस वन है तो इधर ही गुणा होगा, ए ई हो जाएगा बटे में ए ई, मतलब वही हमने ए ई यहाँ पे लॉस ले लिया, सिंपल। तो ये हम लोग का सी ई प्लस ए ई अपान में ए ई हो जाएगा। यहां तक तो चीजें आपको क्लियर है। अब देखो सिंपल, या आगे देखो होगा क्या, यहां पे ध्यान देना आप, ये क्या है, बी डी है, ए डी है, बी डी यानी ये वाली दूरी, ए डी यानी ये वाली दूरी, यानी ये पूरी दूरी, और पूरी दूरी हम लोग की ए बी हो जाएगी। तो इस, इस इन दोनों के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए बी लिख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं लिख सकते, तो इसका जगह पे मैं ए बी कर दिया और बट्टे में ए डी को ए डी ही रहने देता हूं। क्लियर? क्योंकि हमें सवाल में ए डी हमें यहाँ पे देखो है और ये बी ये हो गया, यानी यहाँ पे उल्टा है, तो आगे चलकर हो सकता है हम लोग उल्टा करें तो हो सकता है काम बन सकता है। आगे देखते हैं क्या होता है। बराबर सी ई, सी ई सी ई, या इसको इसी बोल सकते हो, ये वाली दूरी ए ई, ए ई यानी ये वाली दूरी, यानी ये दोनों जुड़ी, दोनों दूरी को आप जोड़ोगे तो ए सी के बराबर होगा, सिंपल। तो यहाँ इन दोनों के जगह पे आप ए सी लिख सकते हो, बिल्कुल क्यों नहीं लिख सकते, तो ए सी अपन में ए ई, ए ई हमें प्रूव करना है तो ए ही रखते हैं। अब देखो हम नज़दीक आ गए, जो हमें प्रूव करना था उसके नज़दीक आ गए। ए डी बटे ए बी, ए बी बटे में ए डी, यहाँ पे केवल उल्टा है, यहाँ पे क्या है, उल्टा है। तो एक बार या लिखकर आप इसका उल्टा कर दो, कोई दिक्कत नहीं, मान में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दोनों तरफ हमें अनुपात देखना है। देखो यहाँ मैं समझा देता हूँ आपको, ये मिटाने वाला इस चित्र को अब मिटा लेता हूँ मैं। देखो यहाँ पे कहीं आपको लिखा है कि भाई जैसे किसी के बराबर, मान लो अंक में लेता हूं तो दो के बराबर भाई दो ही तो होगा, ठीक है, मान लो दो के बराबर दो है, नहीं इससे मैं नहीं, दूसरे एग्जाम्पल से समझाता हूं आपको। जैसे कहीं लिखा है एक बटे दो और इधर मान लो कहीं लिखा है दो बटे चार, ठीक है। अब इसका उल्टा करूं तो इसका उल्टा क्या होगा, देखो इसका उल्टा दो बटा एक होगा और बराबर इसका उल्टा चार बटे दो हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करोगे तो ये तो वही रहेगा, इसको सॉल्व करोगे तो एक बटा दो, देखो एक बटा दो उधर, एक बटा दो उधर। अब जब हमने यहाँ पे उल्टा दोनों को कर दिया तो देखो यहाँ इसका तो एक से भाग दोगे तो दो और ये दो दोनों चार, यहाँ पे भी दो, देख रहे हो इधर भी दो, इधर भी दो, इधर भी एक बटा दो, इधर भी एक बटा दो, यानी अनुपात हमेशा बराबर रहेगा। यहाँ पे मान नहीं, मान नहीं अनुपात, क्योंकि अनुपात की बात की जा रही है, प्रमेय भी होता है, प्रमेय में अनुपात, ठीक है। चलो तो यहाँ पे इसको हम लोग उल्टा कर सकते हैं, तो सिंपल आगे हम लोग या लिखकर उल्टा कर देंगे इसका, आगे इसके लिखेंगे या, या ए डी अपन में ए बी, या अंत है तो यहाँ पे अर्थात भी लिख सकते हैं कि अर्थात ए बी, सॉरी अर्थात ए डी अपन में ए बी बराबर, इसको भी भाई एक तरफ हमने उल्टा किया तो उधर भी उल्टा करेंगे बराबर के, तो ये ए ई अपन में ए सी हो जाएगा, सिंपल। और यही क्या करना था हमें, यही हमें प्रूव करना था भाई, यही हमें प्रूव करना था। इति सिद्धम, या प्रूव्ड लिख दो, काम खत्म। यही तो हमें सवाल में प्रूव करना था, ए डी अपन में ए, ए बी, ए डी अपन में ए बी, ए ई अपन में ए सी, ए ई अपन में ए सी। काफी शानदार ये क्वेश्चन बनता है चार मार्क में, चार मार्क में आपके एग्जाम में आता है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग क्लियर कर लेना, बहुत ही बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। चलो अब हम लोग आगे चलते हैं भाई, इसको थोड़ा मैं अब इरेज कर लेता हूं एक मिनट, और हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
अगला क्वेश्चन दो चर वाला जो रैखिक समीकरण युग्म है ना, उसमें एक अंश और हर वाला सवाल आप देखते होगे कि आपके एग्जाम में आता रहता है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा कर देखना, तो वो वाला है। तो इसको थोड़ा मैं इरेज कर लेता हूँ और अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ अगला क्वेश्चन मैं लगा देता हूँ स्क्रीन पे। ओके, आप स्क्रीन पे देख सकते हो क्वेश्चन, मस्त क्वेश्चन है। एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है, पढ़ना क्वेश्चन ध्यान देना। एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक घटाया जाता है। अंश में, अंश क्या होता है, ऊपर वाला, जैसे एक बटा दो है तो ऊपर एक जो है वो अंश होता है, नीचे हर होता है, ठीक है। तो एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक घटाया जाता है, और एक बटा चार हो जाती है जब हर में आठ जोड़ दिया जाता है, वह भिन्न है। ओके, यानी वह भिन्न हमें ज्ञात करना है, वह भिन्न ज्ञात कीजिए। चलो इस सवाल को सॉल्व करते हैं भाई, ये भी काफी मस्त क्वेश्चन है, चार मार्क में आपके एग्जाम में आता है। लेकिन इस सवाल को करने से पहले थोड़ा मैं अपने लक्ष्य बैच के आपके बारे आपको बता दूं लक्ष्य बैच के बारे में। एक्चुअली ये लक्ष्य बैच है क्या, ठीक है, लक्ष्य बैच, ठीक है। हमारी एक ऐप है, जी हाँ मेरे दोस्त, आ, इधर मैं लिख लेता हूँ एक मिनट, लक्ष्य बैच के बारे में। लक्ष्य बैच आपका ज़्यादा नहीं, एक दो मिनट टाइम लूंगा। लक्ष्य बैच क्या है, बेसिकली हम लोग की एक ऐप है जिसका नाम है यूपीएमएसपी स्टडी। आप साइड में देख भी रहे होगे, इसलिए इसको मैं इधर लिख दिया ऐप यूपीएमएसपी स्टडी। यहाँ साइड में आपको एप्लीकेशन दिख रही होगी, एडिटिंग करते समय मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है। इस नाम से इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, डाउनलोड भी करना जरूर करना, भले ही आपको लक्ष्य बैच ज्वाइन ना करना हो। यहाँ पे आपको जो अभी 2023 का आपका पेपर हुआ है ना, क्लास टेंथ यूपी बोर्ड का मैं बात कर रहा हूँ, ठीक, आ, उसमें जितने भी सेटों के पेपर आए हुए थे, जैसे हिंदी के, हिंदी के आप जानते हो कि सात सेट के पेपर आते हैं पूरे यूपी में, मैथ के सात सेटों के, साइंस के सात सेटों के, सात सात सेट के आते हैं। तो उन सारे सेटों का आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा विथ पीडीएफ, और वो भी एकदम बेस्ट क्वालिटी, जो क्वालिटी रहेगी एकदम बेस्ट, आपको बेस्ट क्वालिटी में सॉल्यूशन मिल जाएगा। वहां पीडीएफ के साथ पीडीएफ भी और साइड में उसका टेस्ट भी मिल जाएगा। और उसके अलावा मैं अपनी तरफ से modelpaper बना रहा हूं वहां पे बहुत सारा आपका प्रीवियस ईयर पेपर यूज कर कर और भी जो आपकी पूरी पूरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको यूज कर कर, तो उनका भी सॉल्यूशन मिल जाएगा और वीडियो सॉल्यूशन के साथ पीडीएफ भी मिलेगा। इस बात को ध्यान रखना, क्योंकि एग्जाम टाइम में पीडीएफ की जरूरत पड़ेगी आपको। पीडीएफ से आप फटाक से एकदम रिवीजन कर सकते हो, चाहोगे तो एक दिन में आप सातों के सातों पेपर सेट को सॉल्व कर सकते हो अगर आपके पास पीडीएफ है तो। आसानी से केवल आपको पढ़ना होगा, सिंपल, ठीक। और बहुत सारी चीजें उसमें और भी मिलेंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट वीडियो, जिसकी प्राइस, इस बैच की प्राइस मात्र आपका कितना है जानते हो?
दो सौ निन्यानवे रुपये। जी हाँ मेरे दोस्त, दो सौ निन्यानवे रुपये। तो इस ऐप से आप डाउनलोड कर कर ये ऐप ज्वाइन कर लेना बैच। अगर कोई भी आपको दिक्कत समस्या होती है भाई तो आप वहीं पे आपको एक नंबर मिल जाएगा, आप सीधे मुझे कॉल कर लेना। पेमेंट करने में कोई भी दिक्कत हो रही है, आपके पास सिस्टम नहीं है पेमेंट करने का, दुकान से या किसी और से पेमेंट कराना है तो आप कॉल कर लेना, ठीक है। या वहाँ पे सीधे आपको क्यूआर कोड भी मिल जाएगा, उस पर आप लोग पेमेंट कर कर वहीं पे नंबर दिया है, आप मैसेज कर देना, आपको बैच में ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलो चलते हैं, बहुत हुआ लक्ष्य बैच के बारे में, अब हम लोग आगे चलते हैं और हम लोग देखते हैं भाई अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, ओके चलो तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो एक बार मैं और पढ़ देता हूं। देखो एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक घटाया जाता है, और वह एक बटा चार हो जाती है जब हर में आठ जोड़ दिया जाता है। वह भिन्न ज्ञात कीजिए। चलो करते हैं भाई। सबसे पहले देखो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले तो क्या मारेंगे, अंश और हर मान लेंगे, क्योंकि भिन्न में अंश और हर होता है, ऊपर वाला अंश नीचे वाला हर। तो सिंपल यहाँ सबसे पहले हल लिखते समय हम लोग मान लेंगे, हल लिखते समय हम लोग मान लेंगे कि माना, माना कि भिन्न का अंश x तथा हर y है, तथा हर y है। अगर अंश x और हर y है तब हम लोग की भिन्न क्या होगी भाई, तो इसलिए हम लिखेंगे भिन्न बराबर, तब भिन्न हम लोग की x बटे y होगी, क्योंकि अंश x हर y, सिंपल। अब देखो पहले, पहले शर्तानुसार क्या बोल रहा है कि एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश से एक घटाया जाता है। तो प्रथम शर्तानुसार यहाँ पे लिखोगे कि प्रथम शर्तानुसार आप लोग लिख लेना डिटेल में, x माइनस वन बटे वाई बराबर एक बटा तीन। ये मैंने कैसे लिख लिया, तो बोल रहा है क्वेश्चन में कि एक भिन्न के अंश में से एक जब घटा देते हैं तो वो एक बटा तीन के बराबर हो जाती है। बोल रहा है ना कि एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश से एक घटा दिया जाता है। तो भिन्न हम लोग एक्स, एक्स बटे वाई थी, उसके अंश से एक मैंने घटा दिया तो भिन्न एक बटा तीन के बराबर हो गई है। अब इसको हम लोग हल कर कर एक समीकरण बनाते हैं। तो देखो तीन से इधर गुणा होगा तो क्या होगा, तीन एक्स माइनस तीन और बराबर इधर वाई से गुणा हो जाएगा, तिर्यक गुणा हो जाएगा, ठीक। अब देखो तीन एक्स वाई को इधर लाएंगे भाई, माइनस वाई बराबर तीन माइनस से तो उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा भाई, तीन हो जाएगा, और ये वाई इधर आया तो माइनस हो गया। ये हम लोग की क्या हो गई, एक समीकरण हो गई, तो समीकरण एक ले लेंगे। क्लियर। प्रथम शर्तानुसार ये हमने एक समीकरण ज्ञात कर लिया। और फिर यहाँ पे हम लोग लिखेंगे द्वितीय शर्तानुसार। द्वितीय शर्तानुसार क्या बोला जा रहा है कि वह एक बटा चार हो जाती है जब हर में आठ जोड़ दिया जाता है। सिंपल। तो भिन्न हम लोग की क्या है, एक्स बटे वाई है, ठीक है, हर यानी नीचे वाले में आठ जोड़ दिया जाता है तो वह एक बटे चार के बराबर हो जाती है।
सिंपल। अब इसको हम लोग हल करके एक समीकरण बनाते हैं। इधर ये चार से गुणा होगा तो चार एक्स और ये वाई से इधर गुणा होगा त्रियक तो वाई प्लस आठ, ठीक। तो ये चार एक्स वाई को इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, बराबर ये आठ का आठ उधर ही रहने देंगे। ये हम लोग की एक समीकरण हो गई, समीकरण नंबर दो। यहाँ पहली समीकरण, दूसरी समीकरण। अब समीकरण एक और समीकरण दो को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सिंपल यहाँ पे लिखेंगे इस समीकरण एक तथा समीकरण दो को हल करने पर, ठीक है। और समीकरण एक क्या है इसको लिख लेते हैं, ये है हम लोग की थ्री एक्स माइनस वाई बराबर थ्री यानी तीन, और ये फोर एक्स माइनस वाई बराबर एट यानी वही आठ। सिंपल। अब समीकरण को आप हल करना जानते ही हो भाई, यहाँ पे चिन्ह बदलते हैं, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे हम लोग माइनस कर देंगे, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे प्लस कर देंगे। एक कटाते हैं चूंकि, तो एक यहाँ पे वाई वाई है तो ये तो कट जाएगा, केवल चिन्ह बदल देंगे, तो इसलिए मैंने सीधे यहाँ चिन्ह बदल दिया। अगर यहाँ भिन्न होता तो यहाँ गुणा किया जाता है ऊपर नीचे, आप जानते हो। और यहाँ पे प्लस है भाई, प्लस आठ है, कुछ ही नहीं तो मतलब प्लस होता है, तो यहाँ पे माइनस कर देंगे, ये आपका कट जाएगा। तीन और माइनस चार एक्स, तो माइनस एक्स बचेगा भाई, और बराबर इधर देखो तीन और माइनस आठ, तो इधर माइनस पाँच बचेगा, तो यानी एक्स बराबर आपका क्या हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ पे एक्स बराबर पाँच हो जाएगा। यानी एक्स का मान कितना निकल कर आ गया भाई, पाँच निकल कर आ गया। सिंपल। एक्स क्या था, अंश था, यानी अंश निकल कर आ गया, अंश क्या होगा, पाँच होगा। तो अब हम लोग हर भी तो ज्ञात करेंगे, तो ये x का मान जो दिया है किसी भी समीकरण में, समीकरण दो में, समीकरण एक में, कहीं भी रख लो, आपका x का मान आ, के बाद y का मान निकल कर आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे चलो आगे आप लोग करोगे क्या, आगे यहाँ पे आप लिखोगे, ठीक है, इसके आगे, इसके आगे x का मान, x का मान समीकरण एक या दो, मान लो एक ही में रख लेता हूं, एक में रखने पर, ठीक है। और समीकरण एक क्या है, वो है थ्री एक्स माइनस वाई बराबर तीन, ये हम लोग की समीकरण एक है, ठीक। अब इसमें मैं x का मान रख लेता हूँ, x का मान पाँच है, तो x जगह पे पाँच रखेंगे यहाँ तो तीन गुणे पाँच हो जाएगा और माइनस वाई बराबर तीन, ठीक है। ये पाँच तेईस पंद्रह माइनस वाई बराबर तीन, ठीक है। ये y को उधर ले जाते हैं तो ये पंद्रह और तीन को इधर लाते हैं तो तीन इधर आकर हम लोग का माइनस हो जाएगा, ये y माइनस तो उधर जाकर प्लस हो जाएगा, ठीक है। या इसको पूरा पक्ष बदलेंगे, इधर का उधर, उधर का उधर, तो कोई चिन्ह नहीं बदलेगा, यानी y बराबर हम लोग का पंद्रह माइनस तीन, तो y बराबर हम लोग का क्या हो जाएगा, बारह, सिंपल। यानी हम लोग का x का मान पाँच आया, y का मान बारह आएगा। आ, तो हम लोग सिंपल नीचे लिख लेंगे कि अतः भिन्न बराबर, अतः भिन्न बराबर, भिन्न क्या थी, x बटे y थी, बराबर x का मान हम लोग का पाँच आया, ठीक है, और y का मान बारह, तो हम लोग नीचे बारह लिख लेंगे, सिंपल। भिन्न क्या होगी पाँच बटा बारह, और यही आंसर हो जाएगा। हमें भिन्न ही तो ज्ञात करना था, वह भिन्न ज्ञात कीजिए, सिंपल, तो पाँच बटा बारह आंसर हो जाएगा। आप चेक भी कर सकते हो कि ये आंसर सही है कि नहीं है। कैसे, देखो पाँच बटा बारह आया है ना, यहाँ पे हमें क्या सवाल में बोल रहा ना, बोल रहा था ना कि एक भिन्न जो है एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक घटाया जाता है। ओके, जैसे भिन्न हम लोग की पाँच बटा बारह है, जैसे हम लोगों ने ये तो ज्ञात कर लिया है, अब इसको थोड़ा प्रूफ भी कर लेते हैं। क्या पहले शर्त में बोला है कि एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश से एक घटाया जाता है, तो जो अंश क्या है पाँच है, इसके अंश से एक घटाएंगे, ठीक है, तो देखते हैं वो एक बटा तीन के बराबर होती है कि नहीं होती। पाँच में से एक जाएगा चार और चार तीन बारह, यानी एक बटा तीन हो ही जा रही है। तो ये पहली शर्त आपका सेटिस्फाइड कर रहा है। इसी तरह आप दूसरी शर्त भी सेटिस्फाइड करा सकते हो। बाकी यहाँ सेटिस्फाइड करने का कोई ऑप्शन नहीं है, केवल ये आपका यहाँ पे भिन्न निकाला था, ठीक है, वो तो मैंने ऐसे ही बता दिया। तो ये रहा हम लोग का सेकेंड क्वेश्चन, ठीक है। चलो अब एक और क्वेश्चन बचता है थर्ड वाला, उसको भी कर लेते हैं, लेकिन चलो आ, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में थोड़ा करा दूंगा। एक्चुअली ना अभी थोड़ा दिक्कत है, कुछ दिक्कत है, कहीं जाना है। ये आ, एक नाव आ, जो पुल, ओके करा ही दूं क्या, चलो करा ही देता हूँ, चलो करा ही देता हूँ, छोड़ो। आ, कितने दस मिनट लगेगा इसको भी कराने में। यहाँ पे ये चीज़ें इरेज कर लेता हूँ और उस फिर इसको हम लोग सॉल्व करते हैं भाई। एक मिनट, चलो ये हो गया हम लोग का इरेज। ये क्वेश्चन छह मार्क में, ये लॉन्ग आंसर में आता है। पीछे दो क्वेश्चन थे ना वो चार चार मार्क में आते हैं, ये वाला क्वेश्चन ना आपका छह मार्क में आता है, इस चीज को याद रखना। क्वेश्चन क्या है पढ़ता हूं। एक नाव से, ठीक है, एक नाव से जो एक पुल की ओर आ रही है, किसी क्षण पुल का उन्नयन कोण तीस अंश देखा गया। नाव के उसी चाल से चार मिनट चलने के पश्चात पुल का उन्नयन कोण साठ अंश हो गया। नाव को पुल तक पहुंचने में और कितना समय लगेगा? शानदार क्वेश्चन। चलो ऐसे क्वेश्चन में ये जो ये क्वेश्चन है त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग जो आपका चैप्टर है उससे, ऐसे क्वेश्चन में अगर आप फिगर बना लिए तो फिर आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। सबसे ज्यादा फिगर इसमें इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो देखते हैं यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक पुल है भाई, एक नाव जो एक पुल की ओर आ रही है, ठीक है, एक नाव है जो पुल की तरफ आ रही है, तो पुल यहाँ मैं मान लो पुल बना लेता हूँ, ये मान लो हम लोग की पुल है भाई, ये पुल है, ठीक है, ये भी मान लेता हूँ, ये ए भी पुल है, ठीक है। मान लो इधर से कहीं से नाव आ रही है, इधर से कहीं से नाव आ रही है, हमें पता नहीं कि कहाँ से आ रही है, लेकिन किसी क्षण देखा गया कि उसका उन्नयन कोण तीस अंश है, तो उसी क्षण को लेंगे, तो ये क्षण, तो इसको हम लोग पहले मिला देंगे, ठीक है। किसी क्षण उसका उन्नयन कोण कितना है, तीस अंश है, तो ये हम लोग का उन्नयन कोण ये होता है, इसका अंत बिंदु से ये वाला, ठीक है।
ये हो गया तीस अंश, ठीक। कहीं से आ रही थी, किसी क्षण देखा गया कि उसका उन्नयन कोण तीस अंश है। क्वेश्चन में बोला कि एक नाव जो एक पुल की तरफ आ रही है, पुल है इसकी तरफ आ रही है इधर से, किसी क्षण उसका उन्नयन कोण तीस अंश देखा गया, तो यहाँ पे तीस अंश मान लो यहाँ पे देखा गया। कह रहा है उसके बाद कि उसी चाल से, यानी जिस, जिस चाल से वो आ रही थी उसी चाल से चलते हुए अगले चार मिनट में वो कहीं पहुंच जाती है। मान लो यहाँ पे पहुंच गए भाई, अगले चार मिनट में जहां पहुंचती है वहां से पुल का जो उन्नयन कोण हो जाता है वो साठ अंश हो जाता है। तो यहां से देखो पुल का उन्नयन कोण कितना हो गया है भाई, देखो ये तिरछा बना दिया, ये एकदम सीधा रहेगा, इंची से आप खींचना अच्छे से, ठीक है। चलो ये एकदम सीधा आपको खींचना पड़ता है, ठीक है, तो आप खींचते रहना। यहाँ पे उन्नयन कोण कितना हो गया भाई, साठ अंश हो गया। तो इस बिंदु को मैं मान लो इसको आ, ए बी माना हो तो इसको सी, नहीं इसको ही मैं, चलो ये हम बी ही, चलो कोई दिक्कत नहीं, बी माना हो तो बी ही रहने दो, ठीक है। इस बिंदु को मैं सी मान लेता हूँ, यहाँ से उन्नयन कोण तीस अंश था, ठीक है। यहां से यहां तक आने में उसको कितना समय लगा, चार मिनट का, ये तो क्वेश्चन में दे रखा है। इस बिंदु को मैं मान लो डी मान लेता हूं। तो कह रहा है कि अब यहां से यहां तक उसे जाने में कितना और समय लगेगा, बस टी का मान हमें ज्ञात करना है, समय यहां पे ज्ञात करना है। हमने फिगर बना लिया तो समझ जाओ कि हम लोग का आधा लगभग क्वेश्चन हो गया। चलो हम अब इसको सॉल्व करते हैं भाई। चलो सबसे पहले सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि चूंकि नाव चल रही है भाई, तो नाव की हम लोग चाल मान लेंगे, क्योंकि हमें चाल तो मालूम नहीं है, टाइम तो हमें दिया है कि यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में उसको चार मिनट लगा है। तो यहाँ पे सबसे पहले हल, यहाँ पे मैं लिखता हूँ हल, ठीक है। और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं चाल। देखो ये फिगर आपको टेढ़ा मेढ़ा दिखाई दे रहा होगा, तो वो सीधा आप बनाना, मैं तो ऐसा ही सांपट में बनाने की आदत नहीं है, ठीक है, इसीलिए स्मार्ट बोर्ड हो रहा तो अच्छे से बन जाता है, लेकिन चलो कोई दिक्कत नहीं। अब देखो सबसे पहले हम लोग नाव की चाल मान लेंगे। माना नाव की चाल, माना नाव की चाल एक्स मीटर प्रति मिनट है। मिनट क्यों मानेंगे, क्योंकि यहाँ चार मिनट चली है, मिनट दिया है तो इसलिए मिनट हम लोग मानेंगे, ठीक है। आ, एक्स मीटर प्रति मिनट है, ठीक है। अब देखो तो यहाँ पे लिख देंगे इसलिए सी से डी तक आ, की दूरी, या लिख देंगे दूरी सी डी बराबर, भाई यहां से यहां तक गई है चार मिनट में, तो यहां से यहां तक दूरी हम निकाल सकते हैं। हमें हमने चाल मान ही लिया, समय दिया ही है चार मिनट, तो दूरी बराबर चाल गुणे समय होता है। तो हम लोग की चाल एक्स मीटर प्रति मिनट और गुणे समय यहाँ से यहाँ तक जाने में चार मिनट लगे तो चार, तो गुणा करेंगे तो ये फोर एक्स और मीटर, क्योंकि ये दूरी निकल कर आई। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई, four x, four x metre, ठीक है। अब देखो अब कह रहा है कि यहाँ से यहाँ तक और उसे पुल तक जाने में कितना समय लगेगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक तो चार मिनट में आ गई जहाँ उन्नयन कोण सात अंश देखा गया, लेकिन अब फिर उसको उसको पुल तक पहुँचने में कितना समय लगेगा। क्वेश्चन पूछ रहा है कि नाव को पुल तक पहुँचने में और कितना समय लगेगा भाई, तो मान लो टी लगेगा समय, सिंपल। तो यहाँ आप लोग लिख लो, एक बार आप माने हो तो फिर मान रहे हो तो आप लिख लो कि पुनः माना, पुनः माना नाव को पुल तक पहुँचने में और पुल तक पहुँचने में टी समय लगेगा, ऐसे मान लो, सिंपल। क्लियर है ना, ये मैं बोल दिया। आ, पुनः माना नाव को आ, पुल तक और पहुँचने में टी समय लगेगा, यानी यहाँ से, या ये भी लिख सकते हो कि बिंदु डी से बी तक पहुँचने में टी समय लगेगा, क्योंकि यहाँ आपने दर्शा दिया है सब चीजें, तो ये ऐसे भी लिख सकते हो। तो अगर यहाँ से हमें ये का टी समय लग रहा है और चाल से तो उसी चाल से तो चल रही है भाई, जो चाल थी पहले यहाँ पे वही उसी चाल से चल रही है, ठीक है, क्योंकि चाल का हमें अंतर कहीं नहीं दिया है। तो यहाँ से अब यहाँ तक की दूरी निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे इसलिए दूरी डीसी बराबर, सॉरी डीसी नहीं डीबी बराबर, डीबी बराबर चाल गुणे समय, तो चाल तो उसी चाल से चल रही है और समय हमने मान लिया कि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में टी लगा, यहाँ टी से गुणा, तो गुणा करेंगे तो ये आपका एक्स टी हो जाएगा, सिंपल। तो ये दो चीजें हो गई। अब हम लोग आगे करते हैं, आगे हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग समकोण त्रिभुज ए बी डी में ले लेते हैं, ए बी डी में। तो यहाँ आप आगे देखो, यहीं पे मैं करता हूँ, या इस चीज को आप लिख लो और इसी को मैं इरेज करता हूँ, ठीक है। ये हम लोग यहाँ से यहाँ तक की दूरी यानी सी डी जो आई है इधर, सी डी जो हम लोग का आया है वो कितना आया है, सी डी दूरी फोर एक्स, ठीक है। और हम लोग का सी डी के अलावा डी बी हम लोग की जो दूरी आई है एक्स टी आई है, जो हम लोग की डी बी आई है वो एक्स टी आई है, ये दोनों क्या है, दूरी है, सिंपल। चलो उसको मैंने लिख लिया, यहाँ पे जो चीजें हैं उनको मैंने लिख लिया। अब इसको थोड़ा इरेज करता हूँ, इसका अब कोई काम नहीं है, ठीक। अब देखो अब हम लोग क्या करते हैं, इतना करने के बाद हम लोग लेंगे त्रिभुज ए बी डी में, चूंकि ये समकोण यहाँ पे है तो समकोण त्रिभुज ए बी डी में, तो यहाँ आप लोग लिख देना कि समकोण त्रिभुज ए बी डी में, या समकोण का ये चिन्ह होता है तो लिख दो ऐसे, इसका मतलब समकोण त्रिभुज इसमें ए बी डी में, ए बी डी में।
ये दूरी तो हमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो इसका मान मालूम है भाई कि ये दूरी एक्स टी है, ये नहीं मालूम है, तो जो नहीं मालूम है उसको पहले लेते हैं ऊपर। तो ये ए बी, या ऐसे भी कर सकते हो कि लंब बटे आधार, ठीक है। तो ये हम लोग का ए बी हो गया और बटे ये हम लोग की दूरी बी डी, या जिसको आप डी बी भी लिख सकते हो, डी बी बराबर ये ए बी क्या है भाई, एक समकोण त्रिभुज में देखा जाए ये समकोण है तो ये ए बी लंब है, ये आधार है, और लंब बटे आधार बराबर क्या होता है, वो होता है आपका टेन थीटा। लाल बटे काका के थ्रू आप <laughs> मतलब जानते हो ट्रिक, तो ये आपका लंब बटे आधार बराबर टेन थीटा हो जाएगा, ठीक। ए बी, ए बी का तो हमें मान कुछ नहीं मालूम है तो ए बी को ए बी ही रहने देता हूं, बटे डी बी, डी बी का कहीं ना कहीं तो हमने दूरी निकाल रखा था, वो कितनी थी एक्स टी, तो हम यहाँ पे एक्स टी रख लेते हैं भाई, बराबर टेन थीटा, और थीटा के जगह पे हम लोग क्या रखेंगे, ये हम लोगों ने लिया है तो साठ अंश, ठीक। इस त्रिभुज में ले रहे हैं तो ये उन्नयन कोण ले लेंगे। अब देखो ए बी बराबर क्या हो जाएगा भाई, ए बी बराबर हम लोग का टेन साठ अंश का मान हम लोग का रूट थ्री होता है, तो ये बटा एक्स टी है तो एक्स टी, और यहाँ पे ये रूट थ्री हो जाएगा। अब देखो यहाँ से अगर ए बी बराबर देखा जाए तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, रूट थ्री एक्स टी, मान रूट थ्री एक्स टी, सिंपल। ये हम लोग का ए बी का मान निकल कर आ गया। ए बी का मान कितना निकल कर आया भाई, रूट थ्री एक्स टी, ठीक है। तो यहां मैं ए बी बराबर अभी लिख लेता हूं, ए बी बराबर रूट थ्री एक्स टी, ठीक है। ये निकल कर आया है। अब इसको भी मैं इरेज करता हूं और उसके बाद हम लोग समकोण त्रिभुज ए बी सी में लेते हैं। तो यहां देखो इसको मैं इरेज कर लेता हूं और आगे हम लोग क्या लेंगे, आगे हम लोग लेंगे समकोण त्रिभुज ए बी सी में, समकोण त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है। जो इरेज मैं किया उसके अब आगे नीचे आप लोग लिखोगे एक दो लाइन छोड़कर कि समकोण त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में ए बी लंब है और ये आपका बी सी या जिसको आप सी बी भी लिख सकते हो आधार है, तो लंब बटा आधार यानी ए बी बटे में बी सी, ये पूरी वाली दूरी बराबर लंब बटा आधार बराबर टेन थीटा बड़े वाले त्रिभुज के लिए, ठीक है, ए बी सी के लिए। ए बी का मान ए बी के जगह पे हम लोग निकाल चुके हैं root three x t, तो रूट थ्री एक्स टी रख सकते हैं भाई, और बटे बी सी। अब देखो बी सी, बी सी ये दूरी, तो ये दूरी ये और ये दोनों की योगफल है, ठीक है। और इसका मान कितना है भाई, बी डी, तो बी डी का मान पहले हम लिख लेते हैं, B D plus डी सी, या जिसको आप सी डी भी लिख सकते हो, इसको आप डी सी लिखो या सी डी लिखो, बात एक ही हुआ। चलो मैं सी डी ही लिख लेता हूँ। अब देखो बी सी यानी ये पूरी वाली जो दूरी थी उसको ये और ये दोनों प्लस कर कर लिख सकते हैं, बिल्कुल। अब देखो और बराबर टेन थीटा, थीटा की जगह अब यहाँ पे हम लोग तीस अंश लेंगे क्योंकि बड़े वाले त्रिभुज में हमने लिया है। ये हम लोग का रूट थ्री एक्स टी का उसी तरह बट्टे में देखो बी डी, बी डी का मान हमने पहले ही ज्ञात कर लिया था, बी डी, डी बी जिसको या बी डी वही बात हुआ। यहाँ पे आप, आ, डी बी करो आ, या बी डी करो, एक ही हुआ वही, ठीक। जैसे यहाँ पे ये दूरी है सी डी या डी सी, बात तो एक ही हुआ ना, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी होगी वही, तो डी बी या जिसको आप बी डी भी कह सकते हो वो एक्स टी के बराबर होगा। तो यहाँ पे इसका जगह हम लोग एक्स टी लिख लेते हैं और plus C D, C D का हमने मान क्या निकाला था फोर एक्स, तो प्लस यहाँ पे हम लोग का फोर एक्स हो गया। अच्छा अच्छा पहले ही प्लस हमने लिख रखा है, केवल फोर एक्स लिखना है और बराबर ये टेन तीस अंश है, टेन तीस अंश का मान क्या होता है वन बाई रूट थ्री, तो वन बाई रूट थ्री हम लोग ले लेते हैं सिंपल। अब देखो तिर्यक गुणा करते हैं, तिर्यक गुणा करेंगे तो ये देखो रूट थ्री रूट थ्री हम लोग का भाई मिलेगा तो रूट से बाहर निकलेगा यानी थ्री बचेगा, तो थ्री एक्स टी हो जाएगा बराबर। ये देखो ये उधर एक में गुणा होगा तो X T plus four X हो जाएगा। इतनी चीजें क्लियर, इसके आगे हम लोग करते हैं। अब देखो यहाँ पे ध्यान देना, एक्स टी ये वाला जो है ना इसको इधर लाते हैं क्योंकि थ्री एक्स टी है, तो इधर लाएंगे तो हम लोग का माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, three X T minus X T बराबर ये क्या हो जाएगा फोर एक्स हो जाएगा। हमने इस एक्स टी को इधर ला दिया तो थ्री एक्स टी में से हम लोग का एक्स टी गया, टू एक्स टी बचेगा, टू एक्स टी बराबर फोर एक्स। और आपको ध्यान में रखे चलना है अंत तक कि हमें क्या ज्ञात करना है, टी ज्ञात करना है, क्योंकि डी और बी तक जाने में टी समय लगा हमने माना था, और टी ही समय ज्ञात करना है क्योंकि हमें बोला है कि और नाव तक पुल को पहुंचने में कितना समय लगेगा, यानी यहाँ आ गई उसके बाद नाव को पहुंचने में कितना समय लगा, और वो हमने टी समय माना था शुरू में, ठीक। तो यहाँ देखो टू एक्स टी बराबर फोर एक्स, तो यहाँ से टी बराबर हम लोग क्या क्या हो जाएगा फोर एक्स बराबर में टू एक्स, ये एक्स एक्स कट जाएगा, ये दो दूना का चार बराबर दो, और टी क्या है समय, समय हम लोग का मिनट, ठीक, क्योंकि हमने शुरू में देखा था मिनट दिया है, तो टी का मान कितना आया दो मिनट। यही हम लोग का क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। यानी हमने जो डी और बी से जाने में समय हमने माना था टी, उसका मान यहाँ पे निकल कर आ गया, वो कितना दो मिनट। और क्वेश्चन में यही बोल रहा था कि चार मिनट चलने के पश्चात एक बिंदु आ जाता है जहां से उन्नयन कोण साठ अंश हो जाता है। अब वहां से पुल तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? क्वेश्चन बोला था ना कि साठ अंश हो गया, नाव को पुल तक पहुंचने में और कितना समय लगेगा? तो अंत में हमने वो सॉल्व किया और अंत में निकाल लिया दो मिनट, और नाव को यहाँ तक पहुंचने में कितना समय लग जाएगा? दो मिनट लग जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। काफी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था। आशा करता हूं कि एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। एकदम ऐसे आपको मैंने बताया जैसे कि पहली बार आपको आ, मतलब ये सवाल बता रहा हूँ, हालांकि आप तो इसको कर लिए होगे, अपने अपने सिलेबस में इसको पढ़ा होगा। चलो, तो ये रहा हम लोग का तीन काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कहीं ना कहीं आप लोग को एग्जाम में देखने को ये क्वेश्चन मिलेंगे। चलो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।